baba siddique हत्याकांड पर akhilesh yadav का एक बड़ा बयान आता है और सिद्दीकी की सुरक्षा सरकार की जिम्मेदारी थी। akhilesh yadav कह रहे हैं बीजेपी संविधान और कानून पर भरोसा नहीं करती है। यूपी में तो प्रेस का व्यक्ति बनकर शूटआउट हुआ और Lawrence Bishnoi के जेल ट्रांसफर पर भी akhilesh yadav ने सवाल उठाए हैं और कह रहे हैं कि गुजरात की जेल में होकर यह घटनाएं कैसे हो रही हैं।
So in the run-up to the election, uh, Baba Siddique, a prominent leader who is with the uh, Mahayuti only, recently joined Mahayuti Ajit Pawar camp, has been murdered. How do you look at it?
कि ये सरकार की जिम्मेदारी थी उनकी सुरक्षा, और तब जब सुरक्षा उनको दी गई है, उन्हें सुरक्षा की कैटेगरी में सुरक्षा थी, इसका मतलब सरकार पहले से महसूस करती थी कि इनकी जान को खतरा है, और जान को खतरा होने की वजह से उन पर सिक्योरिटी थी, उसके बाद उनकी जान चली गई। तो ये कहीं ना कहीं सवाल खड़ा करता है। और जो बातें अब निकल के आके आ रही हैं कि जेल से मास्टरमाइंड है या और कोई मसला है, तो सरकार को सोचना चाहिए। हमने तो उत्तर प्रदेश में वो समय देखा है और वो लोगों ने देखा है देश के, जहां एक प्रेस का व्यक्ति बन करके उसने शूट किया। तो भारतीय जनता पार्टी कई बार ऐसा देखने को मिला है, वो संविधान और कानून पर भरोसा नहीं करती है। इसी तरह इसी की वजह से ये घटनाएं हो रही हैं।
तो Lawrence Bishnoi गुजरात के जेल से यूज अपना काम चला रहा है, वो कैसा पता?
तो ये मैं क्या कह सकता हूँ भाई, जेल का ट्रांसफर कौन करता है? आ, मेरे पत्रकार मित्र, आ, क्योंकि जेल में जाना, जेल का अनुभव आ, वो लोग हैं जो जेल में रह आए हों। उसके अलावा जेल ट्रांसफर कैसे होती है? अगर स्टेट के अंदर किसी को ट्रांसफर हो रहा है तो स्टेट की जिम्मेदारी है, लेकिन एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जा रहा है तो ये जिम्मेदारी दिल्ली की है। तो ये तो सवाल आपने ठीक खड़ा किया है। मुझे उम्मीद है कि इस सवाल पर आप बहस और करेंगे कि गुजरात की जेल में होकर के ये घटना हो रही है, केवल यही घटना नहीं हो रही है। अमेरिका सवाल खड़ा कर रहा है भारत पर कि उनके यहाँ हत्या हुई है या हत्या करने के लिए सुपारी दी गई है। कनाडा के प्राइम मिनिस्टर आरोप लगा रहे हैं भारत पर और भारत उन पर आरोप लगा रहा है। तो दुनिया में सोचो भारत की छवि क्या बन रही है।